आज भी याद है मुझे वो दूर गूंजता ट्रेन का हॉर्न, जो आज भी मुझे अपनी ओर खींचता है और जिसमें मुझे अपना भविष्य नजर आता है। और सच कहूं तो अब वही मेरा जुनून है, वही मेरी जिद है और वही मेरा सपना।
तो आपकी इसी जिद जुनून और आपके सपने को पूरा करने के लिए हमेशा की तरह एक बार फिर आपके साथ खड़ा है आपका अपना SSC MAKER परिवार, जिसने सपने देखने वाले लाखों बच्चों के सपनों को अपना सपना माना और पूरी जान झोंक कर उन्हें उनकी मंजिल तक पहुंचाया।
तो यदि आप में भी है वही जिद और वही जुनून, तो हम हैं आपके साथ। रेलवे में एएलपी तथा टेक्नीशियन बनने का सपना देख रहे विद्यार्थियों के लिए SSC MAKER लेकर आया है पायलट बैच, जिसे बेहतरीन अनुभवी अध्यापकों की टीम ने मुख्य रूप से रेलवे एएलपी तथा टेक्नीशियन के एग्जाम के लिए तैयार किया है।
तो देरी किस बात की, आज ही ज्वाइन करें हमारा पायलट बैच और अपने सिलेक्शन की जिम्मेदारी हमें सौंप दे।
पायलट बैच ज्वाइन करने के लिए डाउनलोड करें SSC MAKER ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट? एक बार जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताएं तो आप लोगों की तैयारी कैसी चल रही है, पढ़ाई कैसी चल रही है, फटाफट एक बार कमेंट करके जल्दी से बताइए, फिर आगे चलते हैं। आज आप लोगों की रीजनिंग की क्लास है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है। आपके आगामी exam UP police constable, RPF SI constable, railway LP technician और भी आपके तमाम जो एग्जाम है उन सभी एग्जाम के लिए ये क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। बच्चों, रीजनिंग में कुछ बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चन होते हैं, इंपॉर्टेंट टाइप के क्वेश्चन होते हैं जो हमेशा एग्जाम में आपको देखने को मिलते हैं। उन प्रश्नों को आज की क्लास में शामिल किए हैं और आज से हम आप लोगों की जो ये प्रैक्टिस सेट की क्लास है, प्रैक्टिस सेट वन से स्टार्ट कर रहे हैं रीजनिंग के, ठीक है। इसमें हम आगामी सभी एग्जाम को टारगेट करके उन क्वेश्चन को ला रहे हैं जो लगभग लगभग सभी परीक्षाओं में कॉमन होते हैं, क्योंकि एक स्टूडेंट जो है वो सिर्फ एक ही एग्जाम की तैयारी ना करके अलग अलग कई एग्जाम की तैयारी कर रहा है। तो आप लोगों को कई क्लासेस ना करके सिर्फ आप एक ही क्लास से आपको ज़्यादा प्रॉफिट मिले, ज़्यादा लाभ मिल सके, इसलिए इस क्लास को हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो डेली ये जो क्लास है आप लोगों की आठ बजे से चल रही है, आप सभी को पता है आठ बजे से ही चलेंगी आगे भी, ठीक है। तो आठ बजे आप लोग कॉपी पेन लेके बैठ जाया करिए और मन लगा के पढ़ाई करिए, ठीक है। चलिए, तैयारी अच्छी चल रही है, कुछ बच्चे रेस्ट मोड में चले गए हैं तो रेस्ट मोड में मन ना जाइए, क्योंकि जब एग्जाम आ रहा है ना तो पता लग रहा है कि समय ही नहीं है। जैसे अभी सीपीओएसआई का एग्जाम आया, ठीक है, सीपीओएसआई का एग्जाम आया, देख रहे हैं कितना, दो महीने का टाइम है। ऐसे ही एग्जाम आएंगी और समय कम मिलेगा और कम समय में सिलेबस पूरा होगा नहीं, हर टाइप के क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाएंगे नहीं, तो दिक्कतें आएंगी, ठीक है। तो इसलिए आप लोग क्या करिए, इसलिए आप लोग क्या करिए, पहले से तैयारी को जारी रखिए, तैयारी करते रहिए ताकि एग्जाम एक महीना में भी हो तो आप अच्छे रहे, ठीक है। चलिए, मस्त चल रहा है, मस्त चल रहा है, अच्छी चल रही है, ठीक है, अच्छी बात है। आप सभी को good evening, good evening, good evening. जल्दी से जुड़ जाए सारे बच्चे। एक बार आज के सेशन को आप लोग शेयर भी कर दीजिए ताकि जो बच्चे नहीं जुड़े हैं वो भी जुड़ जाए। चलिए, तो आज की क्लास को हम आगे कंटिन्यू करेंगे और आप सभी स्टूडेंट क्या करेंगे, देखेंगे सारे प्रश्नों को अच्छे से, ठीक है। हाँ, ये क्लास SSC, CGL, CHSL, CPOSI और भी तमाम एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखेंगे, पहला एनालॉजी से स्टार्ट करेंगे। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पूछा गया क्वेश्चन है। जितने भी क्वेश्चन है सारे सिलेक्टेड क्वेश्चन है, इसलिए अच्छे से देखेंगे और आप लोग नोट भी करेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन क्या कह रहा है एक बार पढ़िए तो। पहला जो क्वेश्चन है महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, उस विकल्प का चयन करें जो चौथी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है जैसे पहली संख्या दूसरी संख्या से संबंधित है और पांचवी संख्या छठी संख्या से संबंधित है। सिंपल भाषा में बोले तो ये बोल रहा है कि तिरासी का संबंध अगर तीन से है, या आप ऐसे भी सोच सकते हैं तीन का संबंध तिरासी से है, चार का संबंध दो सौ अंठावन से है, तो पांच का संबंध किससे होगा, इस क्वेश्चन मार्क पे कौन सी संख्या आएगी। दोनों तरफ से सोच सकते हैं। तिरासी को तीन बना लीजिए, दो सौ अंठावन को चार बना लीजिए और यहां से कोई ऑप्शन उठा के पांच बना लीजिए। या आप ऐसा कर सकते हैं कि तीन को तिरासी बनाइए, चार को दो सौ अंठावन बनाइए और क्या करिए आप पांच को ऐसा कुछ करके जैसे कर रहे हैं सेम, देखिए क्या ऑप्शन में कोई आ रहा है कि नहीं, बताएं क्या होगा, एक बार आप लोग बताएं। हाँ, कुछ बच्चे आंसर दे रहे हैं, रिनी ठाकुर बहुत अच्छे, पूजा कुमारी वेरी गुड, अभिषेक राजपूत बहुत अच्छे, अनुष्का गुप्ता, कोमल वर्मा, राज, अर्पित, सतीश, मोहित, प्रिया, टाइगर, चलिए नरेंद्र, अंशिका, अनुराग, आर के यादव, वैशाली, किरण, वेरी गुड, बहुत अच्छे कुछ बच्चे दे रहे हैं। देखिए कुछ नहीं है, प्रश्न बहुत ही सिंपल है। तिरासी का संबंध तीन से है। देखिएगा आप ऐसे कर सकते हैं, तीन को तिरासी क्या कर सकते हैं, वैसे अभी सोचना है। देखिएगा क्वेश्चन मार्क पे क्या आएगा जिसका संबंध क्या हो, पांच से हो, और दो सौ अंठावन, टू फिफ्टी एट क्या है, टू फाइव एट का संबंध किससे है, चार से। तो सिंपल भाषा में अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाए सोचे तो तीन को तिरासी करना है, तो आप देख रहे होंगे तीन तरीके नौ, तीन तिरी के नौ नौ तिरी सत्ताईस, तिया इक्यासी इक्यासी दो तिरासी होगा, यानी थ्री का पावर अगर फोर टाइम कर दे और दो जोड़ दे, देखिएगा थ्री का पावर क्या कर दे, थ्री का पावर फोर कर दे और दो जोड़ दे। थ्री का पावर फोर का मतलब क्या होता है, तीन गुने तीन गुने तीन गुने तीन, तीन तिरी के नौ तिरी सत्ताईस तिया इक्यासी और इक्यासी प्लस दो कर देंगे तो तिरासी। समझ रहे हैं ये क्या कर रहा है, थ्री का पावर फोर टाइम, समझ गए, यानी ये हो जाएगा इक्यासी प्लस दो यानी तिरासी होगा। और तिरासी आपका क्या है, तिरासी जो है ना आपका, वो देख रहे हैं आप, ये तिरासी यहाँ पे मौजूद है। ठीक, अगर इसी को ऐसे देखें, क्या ये भी ये कर रहा है, अगर हम फोर का पावर फोर कर दे और प्लस टू कर दे तो चार चौको सोलह, सोलह देखिएगा चार चौको सोलह, सोलह चौको चौसठ, चौसठ चौको दो सौ छप्पन, ठीक है, या सोलह सोलह हम दो सौ छप्पन, तीन त्रिके नौ, नौ नौ इक्यासी, ऐसे भी बोल सकते हैं, ठीक है। दो सौ छप्पन प्लस दो, दो सौ छप्पन प्लस दो, दो सौ अंठावन यहाँ पे आप देख रहे होंगे दिया हुआ है। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पे भी क्या करेंगे, फाइव का पावर फोर ही करेंगे और प्लस टू करेंगे तो पांच पच्चे पच्चीस, पच्चीस पच्चीस हम छह सौ पच्चीस या पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, पच्चीस छह सौ पच्चीस, अब पावर फोर है तो चार टाइम, पांच गुने पांच गुने पांच गुने पांच, कितनी बार, चार बार, पांच गुने पांच गुने पांच गुने पांच, पांच बजे पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस पच्चीस छह सौ पच्चीस, छह सौ पच्चीस में दो जोड़ेंगे तो क्या होगा, छह सौ सत्ताईस होगा। और यही छह सौ सत्ताईस क्या होगा, इस क्वेश्चन मार्क पे आएगा और छह सौ सत्ताईस ऑप्शन नंबर सी में मौजूद है। बस आंसर, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा, वेरी गुड, जितने बच्चे आंसर दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी वो एकदम सही है। समझ में आ गया ये क्वेश्चन, एक साथ कमेंट करिए, समझ में आया कि नहीं, सारे बच्चों को क्लियर है, सारे बच्चों को क्लियर है, एक साथ कमेंट करें। हाँ, फाइव का power four plus two six two seven, हाँ, हाँ वेरी गुड, बहुत अच्छे, एकदम सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, अभी हाल फिलहाल के एग्जाम में पूछा गया है। जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं आपके इस क्लास में देखेंगे लेटेस्ट पैटर्न पे क्वेश्चन है और हाल फिलहाल के एग्जाम में ही पूछे गए हैं, ठीक है। हाँ, प्रीवियस ईयर पेपर से लिए गए हैं, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे मोस्ट इंपॉर्टेंट डाल के नोट करिएगा। क्वेश्चन है, एक निश्चित भाषा में यदि जनवरी J A N U A R Y को चार, जुलाई बराबर तीन और सितंबर बराबर छह तो दिसंबर बराबर क्या होगा। देखिए सबसे आसान तरीका क्या करेंगे, पहले आप सोचिए क्या कर सकते हैं कि जनवरी J A N U A R Y, जनवरी को क्या लिखा है, चार लिखा है। जुलाई J U J U L Y, जुलाई को क्या लिखा है, तीन लिखा है। सितंबर S E S E P T S E, देखिएगा S E P T E M B E R, सितंबर को सिक्स लिखा है, दिसंबर का पूछ रहा है D E D E C E M B E R, दिसंबर को क्या लिखेंगे बताएं।
आप लोग बताएं तो, देखे दिमाग लगा ले रहे कैसे। अगर आंसर आ रहा है किसी का फोर फाइव सिक्स जो भी आपका आंसर आ रहा है, ठीक है, हाँ फाइव आ रहा है, सिक्स आ रहा है, सेवन एट जो भी आ रहा है, आप बताएं कैसे। मैक्सिमम बच्चे सही दे रहे हैं, मैक्सिमम बच्चे सही आंसर दे रहे हैं। एक बार आप लॉजिक बताएं कि कैसे आपका आंसर आ रहा है इसका। फाइव आंसर होगा, बहुत अच्छे, क्या बता रहे फाइव। एक बार बताइए कैसे, सबका फाइव अगर आ रहा है तो कैसे आ रहा है, ये भी तो बता सकते हैं कि सर हमने ऐसे किया तो आंसर आ गया। तो लिख दो थोड़ा सा, थोड़ा सा आप लिख दो कि क्या कर रहे हो। वेरी गुड, एक बच्चा लिखा है अभी, अच्छा बता रहे कौन, नाम नाम नाम, सुमित चौधरी, बहुत अच्छे, वेरी गुड, क्या बात है। हाँ हाँ, एक अंकित यादव बच्चा है पूर्णिया से, बोल रहे हैं सर जी आपसे रीजनिंग पढ़कर एसएससी जीडी में 20 में 20 सही करके आया हूँ। अच्छा वेरी गुड, रीजनिंग में तो गलत होना ही नहीं चाहिए। हाँ एक और बच्चा आंसर दे रहा है सौरभ कुमार, वेरी गुड, बहुत अच्छे, क्या बात है, एकदम सही। सर पोल लगा दीजिए, अच्छा <laughs> लगा देंगे पोल, कोई बात नहीं। चलिए बॉबी हो रहा हो, बहुत अच्छे, वेरी गुड, बॉबी तो डेली क्लास ज्वाइन करते हैं। देखिए यहां पे आप देखेंगे, आप देखिए पहले तो इसे काउंट करेंगे दो दो चार दो छह एक सात, तो आप सोच रहे होंगे एक जोड़ के आधा कर दिया होगा, लेकिन अगर देखेंगे दो दो चार एक जोड़ के आधा करेंगे तो ढाई होना चाहिए, तो एक जोड़ के आधा वाला इसमें लॉजिक नहीं लगेगा। इसमें क्या होता है, जब यहां पे आप देख रहे हैं कि अक्षरों की संख्या ज्यादा है और यहां पे संख्या जो इसका लिख रहा है कम लिख रहा है, तो एक तो आप उसकी काउंट कर सकते हैं। एक होता है कि इसमें हम वॉवेल और कॉन्सोनेंट ढूंढेंगे, मतलब स्वर और व्यंजन को ढूंढेंगे। स्वर व्यंजन क्या होता है, देखिए व्यंजन, व्यंजन क्या होता है, ए से लेकर जेड तक में पांच स्वर होते हैं। जो पांच स्वर होते हैं वो होते हैं ए, ए, ई, आई, ओ, यू, ये स्वर। इनके छोड़ के, इनके छोड़ को, इनको अगर छोड़ दिया जाए, ठीक है, ए से लेकर जेड तक में अगर इनको छोड़ दिया जाए, बाकी जो होते हैं वो व्यंजन होते हैं। तो स्वर और व्यंजन काउंट करेंगे। तो अगर स्वर काउंट कर रहे हैं तो यहां पे एक दिख रहा है, ए, ए ई आई ओ यू में ही तो करना है, तो ये दो दिख गया, तीन दिख गया, लेकिन यहां पे चार है। तो अगर हम व्यंजन काउंट करें तो आप देखेंगे जे एन ये व्यंजक है, ठीक है, आर वाई, तो देखेंगे एक दो तीन चार, चार इसमें व्यंजक है इसलिए चार, यानी इसमें काउंट क्या कर रहा है, स्वर ना काउंट करके व्यंजन को काउंट कर रहा है, ठीक है। क्या काउंट कर रहा है, कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट को काउंट कर रहा है, स्वर को नहीं, वॉवेल को नहीं काउंट कर रहा है। तो आप देखिए फिर इसमें अगर देखें तो एक, फिर उसके बाद दो और ये तीन, कितना है तीन, तो आप देख रहे हैं तीन, क्योंकि ये जो है ना आपका वॉवेल है, ये जितने भी आपको दिख रहे हैं ना, ये ये क्या है? वॉवेल है। तो यानी आपको कॉन्सोनेंट काउंट करना है। तो इसमें देखें, एक, दो, तीन, चार सॉरी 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 यहाँ पे ऊपर से एरो लगा रहे होंगे तो आप ऐसे समझ रहे होंगे। कोई नहीं, दो सेकेंड, आप देखिएगा, एक बार समझाने का प्रयास कर रहे हैं। यहाँ आप देखिए, ये तो वॉवेल है, इसे काउंट नहीं करेंगे, इसे भी काउंट नहीं करेंगे, ई ई, फिर इसे भी आप देखेंगे काउंट नहीं करेंगे, ठीक है। अब देखिएगा, इसे जब काउंट नहीं करेंगे तो देखिएगा, एक, दो, ये तीन, चार, पांच, छह, कितना हो रहा है? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह हो रहा है इसलिए छह। चलिए इसमें वॉवेल हटा दीजिए, ई हटा दीजिए, ई हटा दीजिए, इस ई को भी हटा दीजिए, ठीक है। जब ई हटा दिए, क्योंकि ए ई आई ओ यू यही वॉवेल है, तो अगर देखा जाए तो आप देखेंगे ए, इस यहां से देखिएगा, लिखिएगा एक, दो, तीन, चार, पांच, कितने हैं? पांच। तो क्वेश्चन मार्क पे यहां पे क्या होगा? इस क्वेश्चन मार्क पे क्या होगा? क्वेश्चन मार्क पे होगा पांच, यानी इसका राइट आंसर होगा पांच। यानी इसमें काउंट क्या किया जा रहा है? कॉन्सोनेंट को काउंट किया जा रहा है। किसको? कॉन्सोनेंट को काउंट किया जा रहा है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर होगा फाइव, ठीक है। हाँ, वॉवेल को उठा के फेंक दो, हाँ कॉन्सोनेंट को जोड़ दो। अच्छा ये बात लग रहा है, ठीक है। जितने बच्चे सी आंसर दे रहे हैं एकदम सही है। हाँ, वॉवेल को हटा देना है, कॉन्सोनेंट की संख्या को बता देना है, आंसर आ जाएगा। पांच होगा, पांच होगा, पांच होगा। वेरी गुड, समझ में आ गया? समझ में आ गया तो आज की क्लास को फटाफट लाइक कर दीजिए। और जितने भी नए स्टूडेंट हैं चैनल पे, आप सभी के सभी स्टूडेंट हम आप लोगों को बता दें, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जुड़ जाइए। डेली क्लास ये जो चल रही है ना, आठ बजे से चलता है, एट पी एम पे आप लोगों की ये डेली क्लास होती है। एक दिन आपकी मैथ्स की क्लास, एक दिन आपकी रीजनिंग की क्लास। आज रीजनिंग है, कल आठ बजे मैथ्स, फिर परसों रीजनिंग, अगले दिन मैथ्स, ऐसे चल रही है क्लास, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चलेंगे। क्वेश्चन नंबर तीसरे का आंसर आप सभी स्टूडेंट देंगे। क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर? काफी इंपॉर्टेंट है, बताएं। असंगत संख्या युग्म ज्ञात कीजिए। मतलब यहां पे चार विकल्प दिया गया है, इनमें से तीन विकल्प एक जैसे हैं, एक विकल्प जो है वो अलग है। ऑप्शन देख रहे हैं ए बी सी डी, इनमें से ऑप्शन में तीन ऑप्शन एक जैसे हैं, एक ऑप्शन अलग है, उस अलग ऑप्शन की पहचान करके बताना है। तो आप देखेंगे यहां पे उनतीस दो सौ पचपन है, सत्रह इक्यासी है, पैंतालीस पांच सौ छिहत्तर है और ये क्या है इकतीस दो सौ छप्पन है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, एक बार आप सारे बच्चे बताएं, बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, एक साथ बताएं। बहुत आसान है, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो आंसर आ जाएगा। क्या होगा? थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो आंसर आ जाएगा। तो फटाफट एक बार बताएं तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। जल्दी से कमेंट करें, एक साथ कमेंट करें, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। हाँ, एक साथ कमेंट करिए, सारे बच्चे कमेंट करके बताएं। चलिए पानी पीते हैं, आंसर आ जाना चाहिए एक साथ आप लोगों का।
A B C D A B C D ऐसे नहीं, थोड़ा सा दिमाग तो लगा सकते हो आप लोग। दिया क्या है, आप तो संख्या आपको दिख ही रहा है, एक तरफ दिख ही रहा है संख्या है कि कहीं ना किसी ना किसी संख्या के स्क्वायर दिख रही है, तो इसमें इतना दिमाग माथा पच्ची लगाने की क्या जरूरत है। देखिए 29 का संबंध किससे है, 29 का संबंध 225 से है, ठीक है। अब देखिएगा 17 का संबंध किससे है, 17 का संबंध 81 से, फिर उसके बाद से बोला है 45 का संबंध 576 से, फिर उसके बाद बोला है 31 का संबंध किससे है, 256 256 से। ऐसे ही तो बता रहे। अब देखिए इसमें ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। आप लोग एक चीज आप देख रहे होंगे 225 किसका स्क्वायर है, 15 का, ये इक्यासी 9 का, पाँच सौ छिहत्तर 24 का, दो सौ छप्पन 16 का, ये क्या है, स्क्वायर है। तो आप इसको तो इतना तो कर सकते हैं कि ये 225 जो है सर ये 15 का स्क्वायर है, ठीक है, ये इक्यासी जो है ये 9 का स्क्वायर है, ये पाँच सौ छिहत्तर क्या है, 24 का स्क्वायर है, और ये 256 जो है ये 16 का स्क्वायर है। तो आप बोल रहे होंगे कि सर ऐसा ये कर रहा है ना कि ये कर रहा है, देखिएगा यहां पे देखेंगे, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे आप, तो सर ये ऐसा, सॉरी 31 है, दो सेकेंड, यहां पे 15, तो 15 दुना के 30 माइनस एक कम, 9 दुना के 18 में से एक कम, ठीक है, ठीक है, बहुत अच्छे। 24 दुना के 48, 48 सॉरी 24 दुना के 48, ये आपका स्क्वायर हो जा रहा है 24 का, यानी 24, या आप इसे ऐसे बोल सकते हैं, ऐसे बोल सकते हैं 15 दुना के 30 में से एक कम जा, 9 दुना के 18 में से एक जा, 24 दुना के 48, 48 में से एक कम करेंगे तो क्या हो जाएगा 47, लेकिन यहाँ 45 है, 16 दुना के 32 में से एक कम करेंगे तो क्या हो जाएगा, 32 में से एक कम करेंगे तो क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, सॉरी सोलह दूना के बत्तीस में से एक कम जाए इकतीस, ठीक है। बाकी ये वाला आप देख रहे हैं नहीं सर, आप इसको अलग तरीके से अगर सोचना चाहें तो इसमें आप क्या करेंगे, अगर इसमें एक जोड़ दे, एक जोड़ेंगे तीस होगा, तीस को दो से भाग करेंगे पंद्रह, पंद्रह का स्क्वायर है, ठीक है, दो सौ पच्चीस, ऐसे भी सोच सकते हैं। या आप ऐसे भी देख रहे हैं कि ये पंद्रह दूना के तीस में से एक जा, नौ दूना के अठारह में से एक जा, चौबीस दूना के अड़तालीस में से एक जा, ऐसा होना चाहिए ना, समझ रहे हैं, ऐसा होना चाहिए। लेकिन ये तेईस दूना का अगर यहां पे तेईस का रहता पांच सौ उनतीस तब ऐसा ही होता, लेकिन यहां पे ऐसा नहीं है, इसकी जगह पे पांच सौ उनतीस होना चाहिए, इसकी जगह पे क्या होना चाहिए, पांच सौ उनतीस होना चाहिए, लेकिन यहां पांच सौ छिहत्तर दे रहा है, चौबीस का दे रहा है, ठीक है। आप इसे भी कर सकते हैं। इसमें आप क्या करेंगे, एक जोड़ेंगे, इसमें आप एक जोड़ेंगे तो अठारह, ठीक है, अठारह हो रहा है, दो से भाग करेंगे नौ, तो नौ का स्क्वायर ऊपर दिख रहा है। ऐसे भी सोचिएगा।
आप इसमें क्या करेंगे, एक इसमें जोड़ेंगे, एक जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, ये छियालीस हो जाएगा, दो से भाग करेंगे तो तेईस होगा। तेईस का स्क्वायर क्या होता है, तेईस का स्क्वायर होता है पांच सौ उनतीस, लेकिन यहाँ पांच सौ छिहत्तर दिया है, इसलिए ये आपका गलत है, ठीक है। यहाँ पे अगर इसमें आप क्या करेंगे, एक जोड़ेंगे, बहुत ज्यादा समझा दिए, कोई बात नहीं। बत्तीस दो से ये सोलह, सोलह का स्क्वायर टू फिफ्टी सिक्स और टू फिफ्टी सिक्स दो सौ छप्पन दिया हुआ है, बस इसमें तो इतना तरीके से समझा दिए, ज्यादा लिखा ज्यादा हो गया है, कोई नहीं। ये पंद्रह का स्क्वायर देखिएगा, ये पंद्रह का स्क्वायर तो पंद्रह गुने दो माइनस एक, पंद्रह दुना के तीस में से एक जा उनतीस। ये क्या है, नौ का स्क्वायर नौ गुने दो माइनस एक, नौ दुना का अठारह एक सत्रह। ये आपका क्या है, चौबीस का स्क्वायर है, चौबीस का चौबीस गुने दो माइनस एक, चौबीस गुना अड़तालीस में से एक जा सैतालीस, यहां पे सैतालीस ना दे के पैंतालीस दे रहा है, समझ रहे हैं। ये आपका सोलह का स्क्वायर गुने दो माइनस एक, सोलह दूना के बत्तीस, बत्तीस में से एक जा इकतीस, इकतीस यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। इसलिए ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, बस इसमें तो कुछ करना ही नहीं है। समझ में आया वॉइस तो सही है, बताइए क्लियर है सभी को, क्लियर है, समझ में आ गया? ऑप्शन नंबर सी सही होगा। इतना ज्यादा समझा दिया, कई तरीके से समझा दिया। खरखर हो रहा है, कौन बोल रहा है खरखर आवाज आ रही है? आवाज की इशू आ रही है? आवाज तो सही है। चलिए आगे चले, नेक्स्ट देखें question number four. Question number four का आंसर आप लोग देंगे, सभी स्टूडेंट देंगे, एक साथ देंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर बताइए क्या होगा। क्वेश्चन नंबर फोर काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दी गई श्रृंखला में अगला संख्या ज्ञात करें, पांच आठ उन्नीस छत्तीस पचहत्तर क्वेश्चन मार्क। इस क्वेश्चन मार्क पे कौन सी संख्या आएगी बताइए। सीरीज की संख्या क्या है, पांच है, आठ है, उसके बाद से उन्नीस है, छत्तीस है, उन्नीस के बाद से छत्तीस, फिर उसके बाद से पचहत्तर, फिर है क्वेश्चन मार्क। इस क्वेश्चन मार्क में क्या आएगा आप सभी को बताना है, बताएं। सर आपका नंबर लगता नहीं है, कहाँ से मेरे नंबर पा गए आपको कि लगेगा? कस्टमर केयर वाला नहीं लगता है, उस पर बिजी जा रहा होगा तो कॉल करेंगे तो लगेगा, ठीक है, क्योंकि आ, एक ही टाइम पे बहुत सारे बच्चे, हाँ एक ही टाइम पे बहुत सारे फ़ोन करते हैं बच्चे, इस वजह से दिक्कत होता है।
अरे आओ, बहुत अच्छे, क्या बात है, ये तो आसान है। देखिए गैप भी देखेंगे तो दो गुना के करीब गैप जा रहा है ना। आप देखिए पांच गुना के दस, आठ गुना के सोलह, उन्नीस गुना के अड़तीस, छत्तीस गुना के बहत्तर, ये गैप जो है ना आप देख रहे हैं ना, ये मल्टीप्लाई में सोचना है। जब अगर संख्याएं ऐसे हो, गैप थोड़ा थोड़ा रहे, अगर थोड़ा थोड़ा गैप है तो हम अंतर पे सोचेंगे, डिफरेंस देखेंगे कि अंतर इसमें कितना बढ़ रहा है या घट रहा है, संख्याएं क्या हो रही है। जब ये आप देख रहे हैं, जब आप देख रहे होंगे कि आप ऐसे गए, ये दो गुना किए, पांच गुना के दस, दो गुना किए और माइनस दो कर दिए, ठीक है, दो गुना माइनस दो। फिर अगर आगे बढ़ गए तो आठ गुना के सोलह और प्लस का ये हो जा रहा है तीन, यानी दो गुना प्लस तीन। आगे अगर फिर बढ़ जाए तो उन्नीस दूना के अड़तीस होगा, माइनस दो हो गया। अच्छा, फिर उसके बाद से आगे बढ़ गए तो छत्तीस दूना के बहत्तर प्लस तीन हो गया। एक बार देखिए दो गुना तो हर बार हो रहा है, एक बार माइनस टू, फिर plus three, minus two plus three, आगे क्या होगा माइनस टू, यही तो होगा। फिर हम आगे क्या करेंगे दो गुना, ठीक है, और क्या होगा minus two plus three, minus two plus three, आगे क्या होगा माइनस टू, ठीक है। तो पचहत्तर गुना के डेढ़ सौ, डेढ़ सौ में से दो जा एक सौ अड़तालीस, वन फोर्टी एट इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए, ठीक है। सभी बच्चों का ऑप्शन नंबर ये आंसर आ रहे हैं, हाँ बताइए सारे बच्चों के एकदम सही है, 148, 148, 148, 148 वाले सभी के सभी बच्चे एकदम सही है, जितने भी आंसर दे रहे हैं 148 होगा सर, एकदम सही है। बताइए समझ में आया कि नहीं? समझ में आ गया है सभी को? समझ में आ गया है तो एक साथ कमेंट करिए, समझ में आ गया है सर, ठीक है, समझ में आ गया है सभी को, वेरी गुड, समझ में आ गया है। तो आज की क्लास को आप लोग लाइक क्यों नहीं किए हैं? लाइक की संख्या कम है, ठीक है, लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, डेली क्लास को ज्वाइन करिए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। Question number five important question है, अच्छे से देखेंगे, ध्यान से देखेंगे। दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात करें। लुप्त संख्या मतलब मिसिंग नंबर, कहां पे संख्या गायब है? संख्या यहां पे गायब है, तो आपको बताना है कि क्या होगी यहां पे क्वेश्चन मार्क पे कौन सी संख्या होगी। तो आप पहले यहाँ पे जो डायग्राम आपके सामने दिख रहा है इसमें सभी संख्याओं को गौर से देखिए, ध्यान से देखिए, छोटी संख्या है, बड़ी संख्या है, स्क्वायर, क्यूब, ऐसा सोचिए, ठीक है, फटाफट दिमाग लगाइए। तीन, तेरह, चार, छह, सड़सठ, इकतीस, पांच क्वेश्चन मार्क बीस। तो आप देख रहे होंगे, आप लोगों को बताए हैं, ठीक है। आवाज भर भर के आ रहा है, ऐसा है क्या? एक बार मैं चेक करूं, साउंड प्रॉब्लम है, अच्छा कोई नहीं, देखता हूं, अगर आवाज की समस्या है तो एक बार मैं देख लेता हूं। आप लोगों को बताए हैं, ठीक है, आवाज भर भर के आ।
आ रहा है, ऐसा है क्या? एक बार मैं चेक करूं, साउंड प्रॉब्लम है, अच्छा कोई नहीं, देखता हूँ, अगर आवाज की समस्या है तो एक बार मैं देख लेता हूँ। थोड़ा बहुत दिख रहा है, दो सेकंड दूसरे मोबाइल में चेक करता हूँ। हाँ थोड़ी बहुत इशू आ रही ना, नो प्रॉब्लम नो प्रॉब्लम, कोई नहीं कोई नहीं, एक बार मैं चेक करता हूँ। छत्तीस है, उन्नीस के बाद से छत्तीस, फिर उसके बाद से पचहत्तर, फिर है क्वेश्चन मार्क। इस क्वेश्चन ठीक है, चलेगा अभी, ठीक है, क्लास के बाद देखेंगे, कोई समस्या उतनी नहीं है, ठीक है। हाँ क्लास के बाद एक बार चेक कर लेंगे अगर ऐसी कोई समस्या आ रही है तो, ठीक है, बहुत ज्यादा इशू नहीं है, ठीक है। चलिए, हाँ आवाज सही है, हाँ थोड़ा सा है तो थोड़े सा है तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा है तो उसे अभी हम सही कराते हैं, ठीक है। चलिए वैसे सही है। देखिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग दीजिए, आंसर नहीं दे रहे हैं आप लोग, इधर उधर की अब बातें करने लगे। देखिए आप देखिए बड़ी संख्या अगर देखेंगे, बड़ी संख्या देखेंगे तो बड़ी संख्या है कहां देखेंगे, इस लाइन की अगर बड़ी संख्या बोले तो बोलेंगे सर तेरह है क्योंकि तीन चार से बड़ी है। इस लाइन की संख्या बोले तो बोलेंगे छह इकतीस से बड़ी है, सड़सठ सिक्सटी सेवन, तो पांच बीस से बड़ी होंगी यहां पे, तो देख रहे हैं सारे ऑप्शन पांच और बीस से बड़ी है, यानी बड़ी संख्या मिल गई बीच में। बड़ी संख्या जब बीच में मिल गई तो क्वेश्चन हो गया वेरी सिंपल, क्या बहुत ही आसान। मतलब हम तीन और चार को ऐसा कुछ करेंगे कि ये तेरह आ जाए। क्या करेंगे, तीन चार को ऐसा कुछ करेंगे कि तेरह हो जाए। तो आप बोलिए तीन और चार को क्या करें कि तेरह हो जाए, तीन और चार को क्या करें तेरह हो जाए, तीन चौको बारह एक तेरह, लेकिन फिर यहां पे बीस पच्चीस सौ एक एक सौ एक, ऐसा नहीं, इकतीस गुने छह करेंगे तो क्या हो जाएगा एक सौ छियासी होने लगेगा, फिर एक जोड़ेंगे ना ये तो सिक्सटी सेवन है, ऐसी गलती नहीं। फिर अगर थोड़े से देखें तीन चार सात गुना के चौदह में से एक हजार तेरह, छह और इकतीस जोड़ देंगे क्या हो जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे अगर देखेंगे छह और इकतीस जोड़ देंगे तो सैंतीस, सैंतीस फिर कर देंगे चौहत्तर, एक हजार ना, ऐसा भी नहीं है। अब स्क्वायर अगर सोच ले, जोड़ घटा गुणा भाग यही तो करना है, स्क्वायर क्यूब, तो तीन का स्क्वायर अगर कर दे तो तीन का स्क्वायर नौ, चार जोड़ दे तो तेरह हो जाएगा, समझ रहे हैं। छह का स्क्वायर छत्तीस, छत्तीस में इकतीस जोड़ देंगे तो सड़सठ हो जाएगा। अच्छा पांच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस में बीस जोड़ देंगे तो पैंतालीस, पैंतालीस ऑप्शन में भी है, ठीक है। तो प्रश्न कैसे हो रहा है, तीन का स्क्वायर प्लस चार बराबर तेरह, ठीक है, तीन का स्क्वायर नौ, नौ में चार जोड़ दे तेरह, ठीक है। फिर यहां पे देखेंगे, ये तो समझ में आ गया, अगर इसमें बात करें तो छह का स्क्वायर प्लस कितना होगा इकतीस, कितना हो जाएगा सड़सठ, छह का स्क्वायर छत्तीस और इकतीस जोड़िए सात और ये छह सड़सठ, दिख रहा है।
तो ये हो गया 67 फिर यहाँ पे क्या करेंगे? पाँच का स्क्वायर प्लस बीस, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, बीस, पैंतालीस, यानी इस क्वेश्चन मार्क पे क्या होगा? 45 जो कि ऑप्शन नंबर सी में मौजूद है। कहाँ है? ऑप्शन नंबर सी में मौजूद है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या होगा इस क्वेश्चन का? राइट आंसर होगा। क्या होगा? जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। बताइए, समझ में आ गया? सभी को समझ में आ गया? हाँ, वेरी गुड, एकदम सही, एकदम आसान, पूरा एक्सप्लेन कर दिए, अब तो कोई दिक्कत इसमें नहीं आनी चाहिए, समझ में तो अच्छे से आ गया होगा ये क्वेश्चन। बताइए क्लियर है? सभी को क्लियर है? अच्छे से क्लियर है या दोबारा समझाऊं? समझ में आ गया, आ गया, आ गया सर, आ गया सर, आ गया सर, आ गया सर। नेक्स्ट चले, नेक्स्ट चले, ठीक है। हाँ, डायमंड प्ले बटन आ गया है, हाँ आ गया है, ठीक है, आप लोगों को कल दिखाएँगे, ठीक है। चलिए, ये चीज क्लियर है तो एक बार फटाफट लाइक कर दीजिए। और एक बात और बता दें, अगर आप लोग SSC MAKER ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो ऐप को जरूर डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि SSC MAKER ऐप पे आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए क्लासेस चल रही है। आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, कमेंट बॉक्स में भी है, आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो डाउनलोड जरूर करिए वहां पर, क्योंकि आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए क्लासेस चल रही है। आप लोगों को बताना चाहेंगे, जो बच्चे SSC सीजीएल सीएचएसएल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए SSC MAKER ऐप पर हम लोग चला रहे हैं संकल्प बैच। तो आप सारे बच्चे संकल्प बैच से जुड़ के एसएससी सीजीएल और सीएचएसएल की जबरदस्त तैयारी करिए, साथ में सीपीएसआई के लिए भी क्लासेस चल रही है, ठीक है। rrb ALP और टेक्नीशियन एग्जाम के लिए पायलट बैच SSC MAKER ऐप पे चलाया जा रहा है सीबीटी वन और सीबीटी टू के लिए। बैच की फी बहुत ही कम है, मात्र तीन सौ पचास रुपए, ठीक है। झारखंड पुलिस के लिए भी स्पेशल बैच हम लोग चला रहे हैं, बहुत ही कम फी में, मात्र दो सौ पचास रुपए में, ठीक है। सभी की सभी क्लासेज एकदम बेसिक से, जीरो लेवल से, चैप्टर बाय चैप्टर हर एक आपकी कोर्सेज में मिलेंगे, ठीक है। हाँ, आर्मी अग्निवीर के लिए आर्मी अग्निवीर बैच, ठीक है, अग्निवीर आर्मी बैच चल रहा है, तो आप अग्निवीर के लिए जुड़िए आर्मी बैच से, और बैच की जो फी है बहुत ही कम है, क्लासेज एकदम बेसिक से, जीरो लेवल से, chapter by chapter, hundred percent selection की गारंटी के साथ चल रही है। आप लोग पढ़िए और अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित करिए। किसी भी बैच में जुड़ने में कोई समस्या आ रही है, seven zero eight zero one zero eight triple five इस नंबर पे आप कॉल करके बात कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, question number six. Question number six देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे, और इस क्वेश्चन को, हाँ समझने का प्रयास करेंगे। इस क्वेश्चन को हम टेस्ट के तौर पे रख रहे हैं, देखिए आप लोग आंसर दे पा रहे हैं कि नहीं। क्वेश्चन है, कथन में कोई भी एक्स सी नहीं है, कुछ ए सी है, निष्कर्ष में पढ़िएगा, कुछ सी एक्स नहीं है, कुछ ए के एक्स होने की संभावना है, सभी सी एक्स है। तो बताएं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। एक साथ कमेंट करें तो सारे बच्चे कमेंट करके बताएं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। फटाफट एक बार कमेंट करिए, हम देख रहे हैं आप लोगों के क्या आंसर आ रहे हैं, सारे बच्चों के सही आंसर आ रहे हैं या नहीं। एक साथ कमेंट करके आप लोग बताएं तो।
जल्दी से बताएं, कमेंट करें। एबीसीडी एबीसीडी नहीं देना है, ऐसे नहीं होगा। हम्म, देखिए डायग्राम आप लोग नहीं बना पा रहे, इस वजह से गलत हो रहा है। देखिए कथन में क्या बोला है, कोई भी एक्स सी नहीं है, मतलब एक डायग्राम बनाएंगे, सर्कल बनाएंगे एक्स का, कोई भी एक्स क्या नहीं है, सी नहीं है, कोई भी एक्स जो है ना वो सी नहीं है, मतलब इन दोनों में आपस में कोई रिलेशन नहीं है, दोनों अलग अलग चीजें हैं, ठीक है। कोई भी एक्स सी नहीं है, कहने का मतलब एक्स अलग सी अलग। कह रहा है कुछ ए सी है, क्या बोला है, कुछ ए सी है, मतलब ए का कुछ हिस्सा सी में जाएगा, ठीक है। अब देखिए निष्कर्ष पढ़िएगा तब आंसर देगा। कुछ सी एक्स नहीं है, कह रहा है कुछ सी, कह रहा है कुछ सी मतलब सी का कुछ कोई भी हिस्सा एक्स नहीं है, मतलब कुछ सी कह रहा है, कुछ सी एक्स नहीं है। तो बहुत से बच्चों के दिमाग में आता है कुछ सी एक्स नहीं है मतलब कुछ है, ऐसा ऐसा नहीं। कह रहा है कुछ सी एक्स नहीं है, कुछ सी एक्स नहीं है, तो देख रहे हैं कोई भी सी एक्स नहीं है तो कुछ कैसे होगा, कुछ नहीं है बात सही है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, बोले सारा नहीं है तो भी बोलेंगे सही, तो ये आपका पहला सही है। कह रहा है कुछ ए के एक्स होने की संभावना है, हम लोगों के ए और एक्स के बारे में जानकारी नहीं मिली है, हो सकता है कि ये जो ए वाला डायग्राम है आपका ऐसे भी बन जाए, क्यों ऐसे भी बन जाए, क्योंकि कुछ ए सी था तो ऐसे भी बन जाएगा, तो संभावना हो सकती है, क्योंकि कह रहे हैं कुछ ए के एक्स होने की संभावना है, तो कुछ ए ऐसे अगर यही चीज इधर बन जाता तो हो जाता, और यहां पे ये भी कथन भी इसका जो पूरा हो जाता, कुछ ए सी है तो ए का कुछ हिस्सा सी में चला जाता, ठीक है, तो ये भी इसमें संभावना है, यानी कि हो भी सकता है, तो ये क्या है, बात सही है, ठीक है, ये भी बात सही है। फिर अगर हम बात करें थर्ड की, निष्कर्ष थर्ड की, कह रहा है सभी सी ए हैं, जितने भी सी हैं सभी के सभी सी जो है ए के अंदर है, नहीं सभी नहीं है, तो ये गलत। तो पहला और दूसरा सही है, तो आंसर क्या देंगे, आंसर देंगे ऑप्शन नंबर ए, केवल निष्कर्ष एक और सेकंड अनुसरण करते हैं। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, सही आंसर होगा। बताइए समझ में आया, समझ में आ गया है? एक साथ कमेंट करें समझ में आ गया है या नहीं। आ गया है तो आगे चलेंगे, नहीं आया तो दोबारा समझाएंगे। एक साथ बताइए।
हाँ, पहला और दूसरा ऑप्शन नंबर ए सही होगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चलेंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अब ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है, ध्यान से देखेंगे। ई एफ का भाई है, डी ई की पत्नी है, जी एच का पिता है, एफ जी की बहन है, ई जी से कैसे संबंधित है? देखिए अब देखिए इसके लिए क्या करना है ना, आपको डायग्राम बनाना है। इसके लिए क्या करना है, डायग्राम बनाना है। डायग्राम कैसे बनेगा आपको बता रहे हैं। देखिए ई एफ का भाई है, ई जो है ना वो एफ का भाई है। देखिएगा ई जो है ना ये एफ का भाई है, भाई है बराबर का संबंध होगा और भाई है तो प्लस है। देखिए भाई है तो बराबर का संबंध होगा और प्लस से प्रदर्शित करेंगे। कह रहा है डी ई की पत्नी है, डी जो है ना वो ई की पत्नी है, तो पत्नी क्या होगी, बराबर का ही संबंध होगा, और डी पत्नी है तो इसलिए माइनस से प्रदर्शित, क्योंकि ये इसकी पत्नी ये पति, हो सकता है भाई बहन कोई हो। आगे देखिए जी एच का पिता है, बोलेंगे कि सर अभी हम लोग डी ई एफ के बारे में जानकारी मिली है, हम लोगों को जी और एच के बारे में जानकारी नहीं है, तो जी एच के बारे में जानकारी नहीं, इस लाइन को अभी के लिए छोड़ देंगे, आगे से कनेक्ट करेंगे। जो इनसे कनेक्ट होता है उसी को पहले लिखा जाता है, ये नहीं कि जी एच का पिता है तो इसी में कहीं घुसा देंगे ना, गलत हो जाएगा। आगे देखिए एफ जी की बहन है, एफ क्या है, ये एफ जो है ना ये जी की बहन है, जी की बहन है एफ, तो माइनस से प्रदर्शित करेंगे। तो देखा जाए तो ये भाई बहन इधर दिख रहे हैं, ठीक है, इसका लिंक क्लियर नहीं कौन है अभी पता चलेगा। आगे देखिए जिस लाइन को छोड़े थे अब कनेक्ट हो जाएगा। जी एच का पिता है, ये जी जो है ना ये पिताजी है, किसके पिताजी है, एच के, तो एच इसका संतान है यानी एक पीढ़ी नीचे, ठीक है, और ये पिताजी है तो एक पीढ़ी ऊपर यानी ऊपर की तरफ, ऐसे ही तो बनाया जाता है, ठीक है। अब देखिए अब तो क्लियर हो गया, ये, ये भाई भाई दो हैं, यहां पे इसकी बहन है और ये इसकी पत्नी है। तो पूछा है ई जी से कैसे संबंधित है, प्रश्न में क्या पूछा है, ई जी से कैसे संबंधित है, मतलब जी का ई क्या लगेगा, ई जो है वो जी का क्या लगेगा। तो इधर देखा जाए बहन, बहन का भाई, भाई कुछ नहीं है भाई, ऑप्शन नंबर ए भैया ब्रदर, अच्छा भाई लगेंगे, क्लियर है, हाँ भाई। अब छोटा भाई बड़ा भाई नहीं बोलना है क्योंकि दोनों की आप देख रहे होंगे कि शादी हुई है, ठीक है। अब इसकी पत्नी नहीं दिख रही है, कोई बात नहीं, लेकिन इसकी पत्नी दिख रही है क्योंकि इसका संतान है तो शादी हुई है। हो सकता है यही छोटा भाई हो क्योंकि इसका बच्चा नहीं दिख रहा है, अगर ऐसी है तो ठीक है, उसका बच्चा है वो बड़ा भाई वो भी हो सकता है, तो छोटा भैया बड़ा भैया नहीं करना है, ठीक है, बस बताना है भाई है, ठीक है। हाँ क्लियर नहीं है छोटा है कि बड़ा है तो बोल दो भाई है, ठीक है, समझ में आ गया। हाँ आगे चले, ये चीज क्लियर है तो नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चलेंगे। बड़ा भैया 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 ये कैसे हो सकता है? आप कैसे बोल दोगे ये भैया है? भैया कैसे होगा? इसका तो बच्चा भी है, किसका एज ज्यादा है, कौन है, इस पर डिस्कशन नहीं, नो कमेंट। आगे देखिए question number eight, question number eight देखेंगे। क्वेश्चन नंबर एट काफी इंपॉर्टेंट है। दिए गए विकल्पों में से उचित वेन आरेख चुने। मोबाइल, पुस्तक और डिजिटल उपकरण के बीच वेन डायग्राम बनाना है। कौन सा डायग्राम बनेगा इसका आंसर आप लोगों को देना है। किसके बीच बताना है, कि, किसके बीच बताना है? मोबाइल, पुस्तक और डिजिटल उपकरण के बीच। तो देखिए मोबाइल क्या होता है, पुस्तक क्या होता है, डिजिटल उपकरण क्या होता है, इन पे आप क्या करिए, थोड़ा सा विचार करिए, ठीक है। हाँ, इन पे विचार करिए और आंसर आप दीजिए, ठीक है। जल्दी से बताइए क्या होगा, देखिए आप लोग आंसर दे पा रहे हैं कि नहीं। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। एक साथ कमेंट करिए, सारे बच्चे कमेंट करिए, आंसर सही आना चाहिए। मोबाइल, पुस्तक और डिजिटल उपकरण के बीच वेन डायग्राम बनाना है। एबीसीडी ऐसे आंसर दे लेंगे आप लोग, ऐसे नहीं होगा, समझा दे। देखिए मोबाइल क्या होता है, मोबाइल पुस्तक होता है? नहीं। क्या मोबाइल डिजिटल उपकरण होता है? हाँ। देखिएगा, यानी अब आप देखेंगे पुस्तक क्या होता है, पुस्तक डिजिटल उपकरण होता है? नहीं, ठीक है। तो यानी डिजिटल उपकरण के अंतर्गत मोबाइल आ जाएगा, पुस्तक अलग हो जाएगा। ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन है। आप डिजिटल उपकरण का एक सिंबल बनाएंगे, डिजिटल उपकरण के अंतर्गत मोबाइल, टैबलेट, लैपटॉप, ठीक है, जो भी आपके होते हैं ये सब डिजिटल उपकरण के अंतर्गत आ जाएंगे, ठीक है। तो डिजिटल वॉच होता है ऐसा, ठीक है। तो ये देखिए मोबाइल क्या होगा डिजिटल उपकरण के अंदर, और पुस्तक क्या चीज है, पुस्तक अलग चीज है, अलग हो जाएगा। वेन डायग्राम इस टाइप से बन जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। और सी मैक्सिमम बच्चे आंसर दे रहे हैं, कुछ ही बच्चे एबीसीडी एबीसीडी कर रहे हैं, सी को छोड़ के अन्य ऑप्शन को आंसर दे रहे हैं, ठीक है। चलिए ये चीज तो क्लियर है। नेक्स्ट देखिए question number nine, question number nine का आंसर आप लोग देंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर आप सारे बच्चे देंगे और बताएंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को हम टेस्ट के तौर पे रखेंगे और ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। प्रश्न में दी गई कागज की सीट को मोड़ने पर निम्नलिखित में से कौन सी आकृति बन सकती है? इस सीट को मोड़ दे तो कौन सी आकृति बन जाएगी, आपको पता होना चाहिए। ओपन डाइस आप लोगों को बहुत अच्छे से पढ़ाए हैं, कि कैसे मोड़ा जाता है। पहले का तीसरा विपरीत होता है, जब आप डाइस देख रहे हैं ऊपर तो एक सतह दो तीसरा यानी विपरीत, ऊपर का नीचे वाले पे जाने के लिए आपको एक फलक को छोड़ के यानी एक दो तीन ऐसे करना पड़ता है, ठीक है। हाँ, तो यही चीज आपको बताना है। तो बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, एक साथ आप लोग कमेंट करें तो बताएं, समझ में आ रहा है आप लोगों को नहीं? क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर? कुछ नहीं करना है, जो बड़ी वाली लाइन है बस उसी को देखिए। ये एक दो तीन यानी दो का विपरीत तीन, यहां से एक दो तीन, चार का विपरीत क्या हो जाएगा छह, एक का विपरीत एक दो तीन, मतलब ऐसे काउंट करना है, एक का विपरीत पांच, तो एक का विपरीत क्या हो जाएगा, एक का विपरीत हो जाएगा पांच। तो हम लिख देते हैं यहां पे एक का विपरीत क्या होगा पांच, और दो का विपरीत क्या होगा, दो का विपरीत होगा तीन, और चार का विपरीत क्या होगा, चार का विपरीत होगा छह। क्लियर है? और विपरीत फलक की सतह अगल बगल नहीं होती है, आमने सामने होती है, जो कि दिखती नहीं है। इनमें से कोई अगर किसी में दो दिख रहा है वो फलक यानी वो पासा नहीं बन सकता है। अगर देखा जाए एक पांच दो तीन और चार छह, देखिएगा यहां पे अगर देखा जाए तो दो, दो का अपोजिट क्या है तीन, तीन दिख रहा है नहीं, चार का अपोजिट क्या है छह नहीं दिख रहा है, पांच का एक, ये तो बन जाएगा। फिर अगर देखा जाए इसमें एक का पांच तो एक पांच, एक अगर ऊपर है तो पांच नीचे होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि अगर एक ऊपर है जब ये मुड़ेगा तो विपरीत हो जाएगा, तो एक पांच यहां दिख गया, इस वजह से ये नहीं बनेगा, ठीक है। एक पांच दिख गया, नहीं बनेगा, ये चीज भी नहीं बनेगा। फिर अगर देखा जाए चार, चार का अपोजिट क्या है छह, यहां पे आप देख रहे हैं चार छह दिख रहा है, नहीं बनेगा, ठीक है। एक तीन, एक देखिएगा एक, एक का अपोजिट पांच नहीं दिख रहा है, दो तीन, यहां दो तीन दिख गया, दो तीन दिख गया ना, यह अपोजिट है, नहीं बनेगा, तो बनेगा कौन सा, ऑप्शन नंबर ए। बस इतना ही करना है, क्योंकि विपरीत फलक की जो सतह है वो आमने सामने होती है, ना कि अगल बगल। ये बगल में कैसे हो जाएगा, दो इधर है तो तीन उधर होना चाहिए, या तीन इधर है तो दो इधर होना चाहिए, इनमें से एक ही कोई दिखेगा ना, दोनों एक साथ कभी नहीं दिख सकती है, ठीक है। कहने का मतलब ये है, बस और कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। हाँ, वेस्ट बंगाल पुलिस के लिए वैकेंसी आई हुई है, ठीक है, जानकारी देंगे उसके बारे में। समझ में आ गया? आगे चले, समझ में आ गया सभी को? सभी का ऑप्शन नंबर ये आंसर आ रहा है, सभी का ऑप्शन नंबर ये आंसर आ रहा है, तो एकदम सही है। देखिए यहाँ पे लिख दिए एक पांच है, ये दो तीन दिख गया है, ये चार छह दिख गया है, इस वजह से नहीं बनेगा। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर दस, इसका आंसर देना है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग देंगे। क्वेश्चन है छह लड़के A one A two, A one A two A three A four और ए, ए फाइव ए और ए सिक्स, देखिएगा A one A two A three A four A five और ए सिक्स एक वृत्ताकार मेज के परितः केंद्र की ओर मुख करके बैठे हैं। ए फोर ए वन के बाएं तीसरा है, ए फाइव और ए थ्री, देखिएगा ए फाइव और ए थ्री ए फोर के बगल में है, ए सिक्स ए फाइव के ठीक दाएं है, ए सिक्स के बाएं तीसरे स्थान पर कौन बैठा है? ये देखिएगा ये A one A two A three A A four A five A six से घबराने की जरूरत नहीं है, ये सिंपल भाषा में देखा जाए तो ए बी सी डी ही है, ठीक है। बस ए को ही A one A two A three ऐसे करके लिख दिया है, तो कंफ्यूजन कोई नहीं। छह लड़के हैं, वृत्ताकार मेज है, तो ऐसे आप वृत्ताकार मेज बनाएंगे, छह लोग हैं तो एक इधर, क्योंकि सबका मुख क्या है, केंद्र की ओर है, तो एक इधर हो जाएगा, दूसरा इसके सामने, तीसरा यहां पे हो जाएगा, चौथा यहां पे हो जाएगा, पांचवा यहां पे हो जाएगा, छठा यहां पे, सबका मुख केंद्र की ओर। अब ये मत सोचिएगा कि बीच में इतना गैप का है, कहां से हो गया, कोई दिक्कत नहीं, गैप नहीं है, ठीक है, बराबर कर दे। चलिए देखिए सर्कल बनाएंगे, एक दो तीन चार पांच छह, सबका मुख केंद्र की ओर। चलिए कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए गुरुजी बांग्लादेश पुलिस का क्लास कब चलाएंगे, कौन है? एनाकोंडा भाई, बांग्लादेश वाले के लिए अभी बता रहे हैं, पहले क्वेश्चन देख लिए। छह लड़के A one A two A three A four A five और ए सिक्स एक के वृत्ताकार मेज के केंद्र की परितः, केंद्र की परितः, देखिएगा मेज के परितः केंद्र की ओर मुख करके बैठे। ए फोर ए वन के बाएं तीसरा है। ए फोर कहाँ है? ए फोर ए वन के, ए वन को अगर हम यहां रख दे, देखिएगा यहां पे कलर चेंज कर देते हैं तब आप लोगों को और अच्छे से समझ में आएगा। देखिए ए फोर ए वन के बाएं तीसरा है, ए वन के बाएं तीसरा, बायां किधर होगा? केंद्र की ओर मुख है तो सबका बायां इस तरह से, सबका दाहिना इस तरह से, क्लियर है ना? ऐसे क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, यानी बायां जाना है तो क्लॉकवाइज चलेंगे, दाहिना चलना है तो एंटी क्लॉकवाइज, यही चीज, क्योंकि यहां पे आप बैठ के ही देखिए तो आपका बायां किधर होगा, इधर। तो ये जो ए फोर है वो ए वन के बाएं तीसरा है, ए वन के बाएं तीसरा, बाएं चलेंगे पहला दूसरा तीसरा, ठीक है, कहां हो जाएगा तीसरा, यानी यहां पे हो जाएगा ए फोर, ठीक है, ए फोर ए वन के बाएं तीसरा है। फिर बोला है ए फाइव और ए थ्री ए फोर के बगल में है, ए फाइव और ए थ्री यहां पे हम ले लेते हैं ए फाइव, ठीक है, और यहां पे ले लेते हैं ए थ्री। हो सकता है, हो सकता है इन दोनों का जगह आपस में बदल जाए। क्यों? क्योंकि ये ए फोर के बगल में है, ए फोर के बगल में मतलब एक इधर होगा एक इधर होगा। हो सकता है ए फाइव यहां हो ए थ्री यहां हो, आगे अभी हम लोगों को मिलेगा। देखिए कह रहा है ए सिक्स ए फाइव के ठीक दाएं है, ए सिक्स जो है ना वो ए फाइव के ठीक दाएं, अगर ए फाइव को इधर रख देते तो ए सिक्स इधर जाता, ए फाइव एकदम सही जगह पे। बोल रहा है ए सिक्स जो है, ए सिक्स जो है वो ए फाइव के ठीक दाएं है, ए फाइव के ठीक दाएं खाली भी है, तो यहां पे हो जाएगा कौन, ए सिक्स, ए सिक्स हो गया। बोल रहा है ए सिक्स के बाएं तीसरे स्थान पर कौन बैठा है, ए सिक्स के बाएं, ए सिक्स के अगर बाएं जाए तो पहला दूसरा तीसरा ए थ्री बैठा है। कौन बैठा हुआ है यहां पे देखेंगे, यहां पे कलर चेंज कर देते हैं ताकि आपको क्लियर हो और स्पष्ट रूप से दिख सके। तो आप देखेंगे ए सिक्स के बाएं पहला दूसरा तीसरा ए थ्री है, कौन है, ए थ्री। और यही इस क्वेश्चन का क्या होगा, आंसर होगा। और एक जगह खाली है तो आप देख रहे हैं ए वन है, A three, A four, A five, A six है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ए टू, ए टू का जगह खाली है तो इसे भी बैठा लेंगे, बट आंसर जो होगा वो ए थ्री होगा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। Option number B, option number B, option number B. कितने लोगों का बी आंसर आ रहा है एक बार कमेंट करें तो। सभी का ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, सभी का ऑप्शन नंबर बी आंसर आ रहा है, एक साथ कमेंट करके बताइए। हाँ सभी का आ रहा है, सारे बच्चों के आंसर है एकदम सही, वेरी गुड, बहुत अच्छे, समझ में आ गया। तो एक बार जल्दी से कमेंट करके ये बताइए तो आप लोग आज 10 क्वेश्चन कराए हैं, इसमें से कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किए और आज की क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके बताइए। क्लास अच्छा लगा है लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करके जुड़ जाइए, ठीक है। हाँ जल्दी से एक बार पहले अपना स्कोर बता दीजिए। और इस क्लास के बाद आपकी 9 बजे हिंदी की क्लास, 10 बजे रीजनिंग की क्लास चलती है, ठीक है, उस क्लास से भी आपको जुड़ना है UP Police कांस्टेबल एग्जाम के लिए, री एग्जाम के लिए, ठीक है। चलिए बताइए कैसा रहा आज का क्लास, कितने क्वेश्चन सही किए। और ऐप को डाउनलोड नहीं किए तो ऐप को जरूर डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि SSC MAKER ऐप पे आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए क्लासेस चल रही हैं, आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो सारे बच्चे ऐप को जरूर डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। हाँ ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कमेंट बॉक्स में भी है। प्ले स्टोर पे जाइए, SSC MAKER टाइप करिए, ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। और आप लोगों को बता दें SSC CGL CHSL, SSC CGL CHSL exam के लिए आप लोगों को बता दें SSC MAKER ऐप पे हम लोग संकल्प बैच चला रहे हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से इसमें क्लासेस चल रही है, डेली लाइव क्लासेस चल रही है आप लोगों के लिए, ठीक है। हाँ सीपीओएसआई के लिए भी आप इससे जुड़ सकते हैं। बैच की जो फी है बहुत ही कम, मात्र पाँच सौ रुपए, ठीक है। हाँ RRB ALP और टेक्नीशियन एग्जाम के लिए SSC MAKER ऐप पे हम लोग पायलट बैच चला रहे हैं, तो आप पायलट बैच से जुड़िए एलपी और टेक्नीशियन एग्जाम के लिए, जिसमें आपकी सीबीटी वन और सीबीटी टू दोनों एग्जाम की तैयारी कराई जानी है, ठीक है, दोनों पेपर की तैयारी कराई जानी है। हाँ बैच की फी तीन सौ पचास रुपए, ठीक है। झारखंड पुलिस के लिए भी हम लोग एक स्पेशल बैच SSC MAKER ऐप पे चला रहे हैं, बैच की जो फी है वो है मात्र दो सौ पचास, ठीक है। चलिए साथ ही आप लोगों को बता दें आर्मी अग्निवीर के लिए Agniveer army batch SSC maker app पे चल रहा है, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए चल रहा है। बैच की फी मात्र टू डबल जीरो दो सौ, ठीक है, दो सौ ही। किसी भी बैच में जुड़ने में कोई समस्या आ रही है seven zero eight zero one zero eight triple five इस नंबर पे आप कॉल करके बात कर सकते हैं, ठीक है। चलिए जुड़िए, मन लगा के पढ़िए और अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित करिए सारे बच्चे। तो आज की क्लास को हम क्या करेंगे, यहीं तक रखेंगे, बाकी हम आपसे मिलेंगे कल। दस में दस की है, बहुत अच्छे। देखिए जिन बच्चों के क्वेश्चन कम सही हो रहे हैं परेशान होने की जरूरत नहीं, इस क्लास की पीडीएफ आपको SSC MAKER ऐप पे मिल जाएगी, वहां से पीडीएफ को डाउनलोड करके प्रैक्टिस करिए, ठीक है, मन लगा के पढ़िए। घर में छोटे भाई बहन दोस्त जो भी है उन्हें भी बताइए SSC MAKER से जुड़े, पढ़े और सिलेक्शन ले। क्लास बहुत ही अच्छा लगा है, सारे बच्चे कॉमेंट कर रहे हैं, ठीक है। हाँ ठीक है, क्लास अच्छा लगा है तो डेली आप लोगों के लिए क्लास अच्छी चल रही है, आठ बजे आप लोग कॉपी पेन लेके जुड़ जाया करिए। चलिए तो आज के लिए, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।
आज भी याद है मुझे वो दूर गूंजता ट्रेन का हॉर्न, जो आज भी मुझे अपनी ओर खींचता है और जिसमें मुझे अपना भविष्य नजर आता है। और सच कहूं तो अब वही मेरा जुनून है, वही मेरी जिद है और वही मेरा सपना।
तो आपकी इसी जिद जुनून और आपके सपने को पूरा करने के लिए हमेशा की तरह एक बार फिर आपके साथ खड़ा है आपका अपना SSC MAKER परिवार, जिसने सपने देखने वाले लाखों बच्चों के सपनों को अपना सपना माना और पूरी जान झोंक कर उन्हें उनकी मंजिल तक पहुंचाया।
तो यदि आप में भी है वही जिद और वही जुनून, तो हम हैं आपके साथ। रेलवे में एएलपी तथा टेक्नीशियन बनने का सपना देख रहे विद्यार्थियों के लिए SSC MAKER लेकर आया है पायलट बैच, जिसे बेहतरीन अनुभवी अध्यापकों की टीम ने मुख्य रूप से railway ALP तथा टेक्नीशियन के एग्जाम के लिए तैयार किया है।
तो देरी किस बात की, आज ही ज्वाइन करें हमारा पायलट बैच और अपने सिलेक्शन की जिम्मेदारी हमें सौंप दे।
पायलट बैच ज्वाइन करने के लिए डाउनलोड करें SSC MAKER ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।